Hello friends, welcome to Jani Talks. तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे Panchayat Auditor का प्रीवियस ईयर का पेपर। तो आप सभी को पता है दोस्तों, Panchayat Auditor का जो एग्ज़ाम है, इस बार Panchayat Auditor की पोस्टें जो निकाली गई हैं, पोस्टें तो काफ़ी कम है, ओनली एसटी कैटेगरी के लिए दोस्तों एकमात्र पोस्ट निकाली गई है। लेकिन हम प्रीवियस ईयर का पेपर जो है इसका डिस्कस करेंगे, कुछ एक बच्चों की डिमांड थी। बाकी दोस्तों आप एग्ज़ाम फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, पाँच नवंबर को इसकी लास्ट डेट है। बाकी जो पोस्टें हैं इंक्रीज़ या डिक्रीज़ जो है आप सभी को पता है HPSSC करता रहता है। इसका जो पोस्ट कोड है दोस्तों, ये जो पोस्ट कोड है इसका 760 जो है ये पोस्ट कोड है। 2019 में दोस्तों इसका एग्ज़ाम हुआ था। तो आइए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। बाकी दोस्तों अगर आप आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और बाकी अगर आप अन्य किसी एग्ज़ाम का जो पेपर है वो चाहते हैं कि मैं हम पेपर सॉल्व करें तो दोस्तों आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। बाकी हमने HRTC conductor exam के लिए क्लासेस जो है वो भी शुरू कर दी हैं, तो आप भी जो चैनल है हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हैं, यानी कि जो हमने प्लेलिस्ट बनाई है वहाँ पर आप वीडियो को देख सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है सेंसस 2011 विच सेंसस। तो आपको बताना है जनगणना 2011 कौन सी जनगणना थी। दोस्तों ये जो जनगणना थी दोस्तों कौन से नंबर की जनगणना थी आपको बताना है। तो ये थी जनगणना दोस्तों पंद्रहवें नंबर की, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा फिफ्टीन। तो बात करें दोस्तों जनगणना की, तो पहली जनगणना भारत में कब हुई थी दोस्तों? तो ये हुई थी अठारह सौ बहत्तर में। पहली जनगणना हुई थी अठारह सौ बहत्तर में, जब जो वायसराय थे वो कौन थे? लॉर्ड मेयो। लेकिन नियमित रूप से यानी कि दस वर्ष के बाद पहली नियमित जनगणना हुई थी दोस्तों, वो हुई थी अठारह सौ कब हुई थी? अठारह सौ इक्यासी को हुई थी लॉर्ड रिपन के समय। और ये 2011 की जो जनगणना है ये कौन से नंबर की जनगणना है? तो ये है पंद्रहवीं जनगणना, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा फिफ्टींथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है the song Jana Gana was originally composed in which language. तो जनगण मन गीत मूलतः किस भाषा में लिखा गया था? तो दोस्तों किस भाषा में लिखा गया था? तो ये लिखा गया था बंगाली, तो ऑप्शन इसका सी जो है वो सही हो जाएगा। तो कौन है इसके राइटर? तो वो हैं दोस्तों रविंद्रनाथ टैगोर। नेक्स्ट है part third of the constitution deals with. संविधान का भाग थर्ड किससे संबंधित है? तो दोस्तों संविधान का जो भाग थर्ड है वो किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है फंडामेंटल राइट से, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा फंडामेंटल राइट। तो जो नागरिकता है दोस्तों ये सेकंड पार्ट में आती है, और जो directive principle of state policy हैं ये भाग फोर में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the comptroller and auditor general of India is appointed by which of the following. किसके द्वारा भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक नियुक्त किए जाते हैं? तो इनकी नियुक्ति करी जाती है राष्ट्रपति के द्वारा, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा दोस्तों, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट है disaster management act was enacted in which year. तो किस वर्ष आपदा प्रबंधन अधिनियम लागू किया गया? तो किस वर्ष किया गया दोस्तों? यह किया गया 2005, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, 2005 में लागू किया गया था।
नेक्स्ट है who was the chairman of the second administrative reform commission. तो द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग के अध्यक्ष कौन थे आपको बताना है। तो दोस्तों कौन थे सेकंड ए आर सी के अध्यक्ष? तो वो थे दोस्तों वीरप्पा मोइली। तो ऑप्शन इसका डी जो है वो सही हो जाएगा। तो कब सेकंड जो एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन है दोस्तों ये कब अस्तित्व में आया? तो ये आया 2005 में। नेक्स्ट है meaning of Sevottam in Sevottam model. तो आपको बताना है सेवोत्तम मॉडल में सेवोत्तम का अर्थ क्या है। तो सेवोत्तम का अर्थ है दोस्तों सर्विस एक्सीलेंस यानी कि सेवा उत्कृष्टता। तो ऑप्शन इसका ए जो है वो सही हो जाएगा। तो जो सेवोत्तम मॉडल था दोस्तों यह सेकंड जो एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन था उसमें ही इम्प्लीमेंट किया गया था या फिर उसमें इसकी शुरुआत करी गई थी। मैंने बताया इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो 2005 में। नेक्स्ट है the first municipal corporation in India was set up in which presidency town. तो किस प्रेसिडेंसी टाउन में भारत के लिए प्रथम म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की स्थापना करी गई थी? तो कहाँ करी गई थी दोस्तों? ये करी गई थी मद्रास में। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, मद्रास। नेक्स्ट है SVEEP is an acronym for. तो आपको स्वीप की फुल फॉर्म बतानी है। तो इसकी जो फुल फॉर्म है वो है systematic voter education and electoral participation. Option A सही हो जाएगा। नेक्स्ट है Krishonnati Yojana include which of the following scheme. तो कृषोन्नति योजना में कौन सी योजना शामिल है? तो इसमें दोस्तों राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन, राष्ट्रीय धारणीय कृषि मिशन, राष्ट्रीय कृषि विस्तार और प्रौद्योगिकी मिशन, ये सभी शामिल है। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है the Sahitya Akademi publish book in how many language. तो जो साहित्य अकादमी कितनी भाषा में पुस्तक जो पुस्तक है वो प्रकाशित करती है? तो दोस्तों ये प्रकाशित करती है 24 लैंग्वेज में। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, 24 लैंग्वेज। नेक्स्ट है currently which is the base year for calculation of wholesale price index in India. तो वर्तमान में भारत में थोक मूल्य सूचकांक की गणना के लिए दोस्तों आधार वर्ष कौन सा है? तो ये है 2011-12। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, 2011 और 12। नेक्स्ट है the council for leather export is located at which place in India. तो आपको बताना है दोस्तों जो काउंसिल है लेदर एक्सपोर्ट के लिए वो कहाँ है? तो वो है चेन्नई में। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, चेन्नई। नेक्स्ट क्वेश्चन है the hobby of collecting stamp is called. तो ये जो इंग्लिश का दोस्तों जो वन वर्ड सब्सटीट्यूशन है उससे क्वेश्चन है the hobby of collecting stamp is called philately. तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, फिलेटली। नेक्स्ट है the national cyber security policy was launched in which year. किस वर्ष राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा नीति शुरू करी गई? तो ये करेगी दोस्तों 2013। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है officer training academy is located at which place in India. तो आपको बताना है दोस्तों भारत में किस स्थान पर ऑफिसर ट्रेनिंग एकेडमी स्थित है? तो दोस्तों दोनों जगह पर है, चेन्नई और गया। तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा, ए एंड बी दोनों। नेक्स्ट है Padhe Bharat Badhe Bharat is a national wide sub programme in India under which of the following programme. दोस्तों किस प्रोग्राम के अंदर है? तो यह है सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, S S A. Next question है, at which of the following places in India the first hydro power station was commissioned. तो भारत में निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्रथम जल विद्युत स्टेशन शुरू किया गया? तो किस स्थान पर शुरू किया गया दोस्तों? पहला जो बना था वो बना था अठारह सौ सतानवे में दोस्तों, और दार्जिलिंग में बना था, यानी कि दामोदर घाटी के करीब। तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, दामोदर घाटी वैसे जगह जो थी वो थी दोस्तों दार्जिलिंग। नेक्स्ट है, national biodiversity authority is a, राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण है। तो दोस्तों क्या है? तो दोस्तों ये एक रेगुलेटरी और स्टैच्यूटरी बॉडी है, तो ऑप्शन इसका डी जो है वो सही हो जाएगा, बोथ बी एंड सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, under which article of Indian constitution annual financial statement has to be laid before the parliament. तो दोस्तों यहाँ पर पूछा है जो एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट है कौन से आर्टिकल के तहत है, यानी कि वार्षिक वित्तीय विवरण, तो यह बजट की बात कर रहा है, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, आर्टिकल 112। नेक्स्ट है, company law board is an, तो आपको बताना है कंपनी लॉ बोर्ड जो है वो क्या है दोस्तों, तो ये है इंडिपेंडेंट और क्वासी जुडिशियल बॉडी है, तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, बोथ ए एंड सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, under Antyodaya Anna Yojana food grains are provided to the identified beneficiary. तो अंत्योदय अन्न योजना के अंतर्गत खाद्यान्न अभिज्ञात लाभार्थियों को दिया जाता है अनाज दोस्तों उच्च अनुमानित दर पर, यानी कि highly at highly subsidised rate, तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आशा स्टैंड्स फॉर, तो आशा से क्या तात्पर्य है आपको बताना है। तो आपने देखा होगा दोस्तों जो पंचायत हैं वहाँ पर आशा वर्कर काम करती हैं, तो इसकी जो फुल फॉर्म होती है दोस्तों वो होती है एक्रेडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट, तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। दोस्तों ये जो नेशनल हेल्थ रूरल मिशन है उसके अंतर्गत ही इस शुरुआत इसकी करी गई थी 2005 में। नेक्स्ट है, the government of India has an agenda on housing for all by which year. Bharat सरकार ने किस वर्ष तक हाउसिंग फॉर ऑल सबके लिए आवास कार्यक्रम का लक्ष्य रखा था? पहले रखा था दोस्तों इन्होंने 2022 तक, और बाद में अभी जो है वर्तमान में 2024 तक इसको एक्सटेंड कर दिया गया है। नेक्स्ट है, Indian prime minister Shri Narendra Modi led the official Indian delegation to which session of UN General Assembly in 2014। तो दोस्तों यहाँ पर बोला है वर्ष 2014 में भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने संयुक्त राष्ट्र की महासभा के कौन से सत्र के भारतीय शासकीय प्रतिनिधि मंडल की अगुवाई करी थी? तो ये करी थी 69, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, which country is supporting to strengthen effort to improve infrastructure to Chennai Bengaluru industrial corridor. तो कौन सा देश चेन्नई बेंगलुरु औद्योगिक गलियारे में आधारभूत संरचना के सुधार के प्रयासों को सुदृढ़ करने का समर्थन किया है? तो ये किया है जापान ने, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, जापान।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, principal seat of Uttar Pradesh high court is at which place. तो उत्तर प्रदेश उच्च न्यायालय की प्रधान बैठक कहाँ है? तो दोस्तों ये है इलाहाबाद में। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, इलाहाबाद। नेक्स्ट है, as per the child labour act employment of children below which age is prohibited in hazardous occupation. तो दोस्तों बाल श्रम अधिनियम के अनुसार चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों को जोखिम भरे व्यवसाय में नियोजन उनका निषेध है। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, चौदह वर्ष। नेक्स्ट है, the popular Vividh Bharati service provide entertainment for how many hours a day. तो लोकप्रिय जो विविध भारती सेवा है तो ये पंद्रह घंटे दोस्तों दिन में मनोरंजन प्रदान करती है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, फिफ्टीन आवर। नेक्स्ट है, public financial management system was earlier known as. दोस्तों लोक वित्त प्रबंधन व्यवस्था पहले किस नाम से जानी जाती थी? दोस्तों ये जानी जाती थी central plan scheme monitoring system. तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, under Sansad Adarsh Gram Yojana Adarsh Gram serve as the nucleus which of the following. तो दोस्तों सांसद आदर्श ग्राम योजना के अंतर्गत आदर्श गांव निम्नलिखित में से किसके केंद्र के रूप में सेवा प्रदान करता है? तो इसमें दोस्तों हेल्थ, क्लीनलीनेस और ग्रीनरी जो है ये सभी आते हैं। तो ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा, ऑल ऑफ these इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, intermediate tier of Panchayati Raj institution is. तो पंचायती राज संस्थाओं का मध्यवर्ती सोपान है। तो कल की ही या फिर परसों जो वीडियो मैंने करवाई थी दोस्तों, उसमें मैंने आपको पंचायत के त्रिस्तरीय प्रणाली के बारे में बताया था। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो है आप कमेंट करके बताएं। नेक्स्ट है, Central Electronics Limited is a. Central Electronics जो लिमिटेड है वो क्या है दोस्तों? तो ये है एक पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज। तो ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, public sector enterprise. Next question है, Jawaharlal Nehru port is located in which Indian state. Jawaharlal Nehru जो बंदरगाह है वो भारत के किस राज्य में है दोस्तों? यह है महाराष्ट्र में। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। न्हावा शेवा जो बंदरगाह है उसको इसी नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, Central Water Commission is headed by a chairman with the status of an. तो केंद्रीय जल आयोग की अध्यक्षता किस स्तर के अधिकारी करते हैं? ये करते हैं दोस्तों ex officio secretary to the government of India. तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, how many Indian state have set up state commission for minority so far. तो पंद्रह भारतीय राज्यों ने दोस्तों अभी तक राज्य अल्पसंख्यक आयोग की स्थापना की है। नेक्स्ट है, which of the following is given as a cash award to any national youth award winning voluntary youth organisation. तो किसी युवा राष्ट्रीय युवा पुरस्कार विजेता स्वैच्छिक युवा संगठन को दोस्तों निम्न में से कितना नगद पुरस्कार दिया जाता है? तो ये दिया जाता है दो लाख रुपए। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, total number of union territory in India is. तो कितनी दोस्तों भारत में कुल कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं अभी? तो ये हैं आठ। तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, आठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which of the following is lowest in order of precedence. तो आप सभी को पता है दोस्तों, इसमें बताना है कि कौन सा पूर्वता क्रम में निम्न स्थान पर है। तो ये दोस्तों जो क्रम डिसाइड है, सबसे पहले आप सभी को पता है प्रेसिडेंट का स्थान आता है, उसके बाद वाइस प्रेसिडेंट का स्थान आता है। तो इसी तरह दोस्तों यहाँ पर पूछा है कि आपको बताना है कौन सा पूर्वता क्रम में निम्न स्तर पर है। तो इसमें जो निम्न स्तर पर आते हैं दोस्तों वो आता है मुख्य चुनाव आयुक्त, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। मुख्य चुनाव आयुक्त जो है दोस्तों इनका नंबर आता है नाइन ए, और जो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश जो है इनका जो ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस है उसमें इनका नाइन्थ नंबर आता है, और ये जो चुनाव आयुक्त है मुख्य चुनाव आयुक्त इनका आता है नाइन ए में। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following has been posthumously awarded with Bharat Ratna. तो दोस्तों इनमें से किसे मरणोपरांत भारत रत्न दिया गया? तो ये दिया गया दोस्तों तो जेपी नारायण को, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा जेपी नारायण। नेक्स्ट है first use of handmade pottery appear during which age. तो किस काल के दौरान दोस्तों हस्त निर्मित मृदभांड का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया? तो ये किया गया दोस्तों नियोलिथिक एज में, यानी कि नवपाषाण काल में। ऑप्शन सी सही हो जाएगा नियोलिथिक एज। नेक्स्ट है Vedas are divided into which of following. तो वेदों को किसमें विभाजित किया गया है दोस्तों? संहिता में। ऑप्शन जो ए है वो सही हो जाएगा संहिता। नेक्स्ट है सूरसेन महाजनपद की राजधानी कौन सी थी? तो दोस्तों कहाँ थी दोस्तों? ये थी मथुरा में, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा मथुरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the fourth Buddhist council took place during the royal patronage of which of the following. तो जो चौथी दोस्तों बौद्ध संगति हुई थी वो किससे किसके संरक्षण में हुई थी? तो ये हुई थी कनिष्क के संरक्षण में, तो ऑप्शन इसका डी जो है वो सही हो जाएगा कनिष्का। नेक्स्ट है the most famous Indo Greek ruler was. तो सर्वाधिक जो प्रसिद्ध भारतीय ग्रीक शासक था वो कौन था दोस्तों? वो था मिनांडर, तो ऑप्शन इसका ए जो है वो सही हो जाएगा, मिनांडर जो था वो प्रसिद्ध भारतीय ग्रीक शासक था। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है Ajanta painting belong to which period. तो अजंता जो चित्रकला है वो किस काल से संबंधित है? तो ये संबंधित है दोस्तों गुप्त काल से, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा गुप्त काल। नेक्स्ट है जजिया वाज ए टैक्स वाई। तो जजिया कर क्या था दोस्तों? आप सभी को पता है जजिया जो था ये नॉन मुस्लिम ओनली, यानी कि केवल गैर मुस्लिमों पर लगाया जाता था, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा केवल गैर मुस्लिमों पर। सबसे पहले किसने लगाया दोस्तों जजिया? तो यह मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा लगाया गया था। नेक्स्ट है Bahmani kingdom of Deccan was founded by which of following. जो दक्षिण का बहमनी राज्य है दोस्तों इसकी स्थापना करी गई थी हसन गंगू, ऑप्शन बी सही हो जाएगा, जिसे अलाउद्दीन हसन के नाम से भी जाना जाता है, तेरह सौ सैंतालीस में करी गई थी। नेक्स्ट है और दोस्तों जो हरिहर और बुक्का है इनके द्वारा विजयनगर साम्राज्य की स्थापना करी गई थी। नेक्स्ट है which Bhakti saint was contemporary of Shivaji. तो कौन सा भक्ति संत जो था वो शिवाजी का समकालीन था? ये थे दोस्तों भक्त तुकाराम, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा तुकाराम। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है the second battle of Panipat took place in which year. तो कब हुई दोस्तों दूसरी बैटल? तो ये हुई थी पंद्रह सौ छप्पन में, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट है real name of Sher Shah Suri was. तो शेरशाह सूरी का वास्तविक नाम क्या था दोस्तों? ये था फरीद खान। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। किसने दी थी दोस्तों शेरशाह सूरी को शेरशाह की उपाधि, शेर खान की उपाधि? तो यह बहार खान लोहानी के द्वारा दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following invented Gurmukhi script. तो किसने गुरुमुखी लिपि का आविष्कार किया? तो किसने किया था दोस्तों गुरुमुखी लिपि का आविष्कार? तो ये किया गया था गुरु अंगद के द्वारा। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, गुरु अंगद। नेक्स्ट है women university was founded in 1960 at which of the following place. किस स्थान पर 1916 में महिला विश्वविद्यालय की स्थापना करी गई थी? तो ये हुई थी दोस्तों पूना में। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। तो आप सभी के लिए प्रश्न है कि दोस्तों ये महिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा करी गई थी? नेक्स्ट है who wrote a gift to monotheist book. A gift to monotheist पुस्तक जो है किसने लिखी? तो ये लिखी दोस्तों राजा राममोहन रॉय के द्वारा। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, राजा राममोहन रॉय। नेक्स्ट है Muslim League was formed in which year. तो कब हुई मुस्लिम लीग की स्थापना? 1906 में। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है which is the farthest planet from the sun. आपको बताना है सबसे दूर ग्रह कौन सा है? तो दोस्तों इसमें जो ऑप्शन है वो बी सही हो जाएगा, नेपच्यून जो है वो सबसे दूर है। नेक्स्ट है slate is a which type of rock. तो दोस्तों ये क्वेश्चन जो है वो भी मैंने आपको कल की ही वीडियो में बताया है। अगर आप उन वीडियोस को रेगुलरली देखते हैं तो आपको इसका प्रश्न पता, आंसर पता होगा, तो आप इसका आंसर जो है कमेंट करके बताएँ। नेक्स्ट है generally all types of weather phenomena take place in which atmospheric layer. तो सामान्यतः किस वायुमंडलीय स्तर में सभी प्रकार की मौसमी घटनाएँ घटित होती हैं? तो ये होती हैं दोस्तों ट्रोपोस्फेयर में, यानी कि क्षोभमंडल में। तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है typhoon occur in which region. Typhoon किस क्षेत्र में होता है? तो किस क्षेत्र में आते हैं दोस्तों टाइफून? ये आते हैं चाइना सी में। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, चीन सागर। नेक्स्ट क्वेश्चन है Downs is a grassland of which country. तो आपको बताना है डॉन्स घास भूमि किस देश की है? तो दोस्तों ये जो मैदान है शीतोष्ण घास के मैदान, ये कहाँ है? तो ये है ऑस्ट्रेलिया के। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट है जो अर्जेंटीना है दोस्तों उनके घास के मैदानों को पम्पास कहा जाता है। नेक्स्ट है the ocean current flowing from higher latitude to lower latitude is called as. तो उन्हें कहा जाता है दोस्तों कोल्ड करंट। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, कोल्ड करंट, जो दोस्तों उच्च अक्षांश से निम्न अक्षांश की ओर बहती हैं। नेक्स्ट है original inhabitant of North America are. तो उत्तर अमेरिका के मूल निवासी कौन है? तो दोस्तों ये है रेड इंडियन। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, रेड इंडियन। नेक्स्ट है Jakarta is the new name of which of following. इसका नया नाम जकार्ता है। तो दोस्तों जो बटाविया है इसका नया नाम जकार्ता है। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, बटाविया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Hyderabad is located on banks of which river. तो हैदराबाद किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये है मूसी नदी के किनारे। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, मूसी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी रेशा युक्त फसल है? तो इसमें जो फाइबर क्रॉप है दोस्तों वो है हेम्प। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, हेम्प। नेक्स्ट है, which is non metallic mineral. इसमें जो अधात्विक खनिज है वो है मैंगनीज। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, मैंगनीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Barauni oil refinery is located in which Indian state. तो कहाँ है बरौनी ऑयल रिफाइनरी दोस्तों? तो यह है बिहार में। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, बिहार। नेक्स्ट है, headquarter of South Western Railway is located at which state. तो दोस्तों दक्षिण पश्चिमी रेलवे का जो मुख्यालय है वो कहाँ है दोस्तों? ये है हुबली में। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, हुबली। और सेंट्रल रेलवे का कहाँ है दोस्तों? तो ये है मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Similipal biosphere reserve is located in which Indian state. तो कहाँ है दोस्तों सिमलीपाल? जो सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व जो है ये पड़ता है आपका ओडिशा में। तो ऑप्शन इसका सी जो है वो सही हो जाएगा, ओडिशा राइट आंसर। नेक्स्ट है, किस वर्ष दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे को यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया? तो कब किया गया दोस्तों? 1999 में। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, 1999 में। और कालका रेलवे शिमले को कब किया गया दोस्तों? तो 2008 में। नेक्स्ट है, by which constitutional amendment act Delhi was given the status of national capital territory of India. तो दोस्तों जो सिक्सटी नाइन्थ संविधान संशोधन था, तो ऑप्शन इसका ए जो है वो सही हो जाएगा। उनहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत दिल्ली को दोस्तों भारत के राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा दिया गया था। तो कब हुआ था ये संशोधन? उन्नीस सौ इक्यानवे में। नेक्स्ट है, which of following can summon a joint sitting of both house of the parliament. तो कौन बुलाता है दोस्तों संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक? तो ये बुलाते हैं प्रेसिडेंट। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, प्रेसिडेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who can recommend the dissolution of the Lok Sabha before its expiry. तो लोकसभा की अवधि समाप्त होने से पहले उसके विसर्जन की अनुशंसा कौन कर सकता है? तो ये कर सकते हैं दोस्तों प्रधानमंत्री। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, which session of parliament is shortest. सबसे छोटा सत्र कौन होता है? विंटर सेशन जो है दोस्तों ये सबसे छोटा सत्र होता है संसद का। नेक्स्ट है, how many जजेस of Supreme Court has been impeached so far by the parliament. अभी तक दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय के किसी भी न्यायाधीश पर महाभियोग नहीं लगाया गया है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, नील इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, the chief justice chief minister holds the office during the pleasure of which of following. तो निम्नलिखित में से किसके प्रसाद पर्यंत मुख्यमंत्री अपना पद धारण कर सकता है? तो दोस्तों इसमें कर सकता है, ऑप्शन इसका जो सी है वो सही हो जाएगा, राज्यपाल। नेक्स्ट है, which of the following state legislative assembly has lowest number of seat. तो आपको बताना है कौन से राज्य विधानसभा में सबसे कम सीटें हैं। तो सबसे कम जो सीटें हैं दोस्तों वो कहाँ हैं? तो वो हैं सिक्किम में। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, सिक्किम कितनी है? थर्टी टू सीट्स हैं। बाकी गोवा में दोस्तों फोर्टी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, The tenure of office of chief election commissioner is, तो दोस्तों मुख्य चुनाव आयुक्त के पद की पदावधि कितनी है? तो दोस्तों यह कितनी इसकी पदावधि है तो आपको बताना है। दोस्तों ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, नन ऑफ these. Next है which of following falls in primary sector of Indian economy. तो भारतीय अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र में कौन आता है दोस्तों? तो इसमें आती है फॉरेस्ट्री, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, वानिकी। नेक्स्ट है which sector had highest plan outlay during the first five year plan. तो प्रथम पंचवर्षीय योजना के दौरान किस क्षेत्र की सर्वाधिक योजना लागत थी? तो दोस्तों ये थी एग्रीकल्चर, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है silver revolution is related to the production of. तो दोस्तों ये क्वेश्चन मैंने कल पोल में डाला था। तो रजत क्रांति किसके उत्पादन से संबंधित है? तो यह है एग्स के उत्पादन से, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, अंडे। नेक्स्ट है State Bank of India was previously called as. भारतीय स्टेट बैंक को पहले कहा जाता था, तो क्या कहा जाता था दोस्तों? ये कहा जाता था Imperial Bank of India, option B सही हो जाएगा, Imperial Bank of India. Next है which year is known as the year of great divide. तो किस वर्ष को महान विभाजन का वर्ष कहा जाता है? 1921 को, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। क्यों कहा जाता है दोस्तों? इसमें जो जनसंख्या ग्रोथ थी इस वर्ष, ये जो सेंसस का ईयर था दोस्तों, इसमें ग्रोथ जो थी वो नेगेटिव में रही थी। नेक्स्ट है rabies is caused by the which of following. तो रेबीज किसके द्वारा फैलता है? तो विषाणु के द्वारा, वायरस, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है quinine is extracted from which of following. तो किससे कुनैन निकाली जाती है दोस्तों? तो निकाली जाती है सिनकोना से, जो कि ऑप्शन में नहीं है, तो नन ऑफ these इसका राइट आंसर हो जाएगा, सिनकोना से निकाली जाती है कुनैन। नेक्स्ट है which food crop has the maximum content of protein. तो किस खाद्य फसल में सर्वाधिक मात्रा में प्रोटीन होता है? तो किसमें होता है? सोयाबीन में, ऑप्शन डी सही हो जाएगा, सोयाबीन 42%। नेक्स्ट है bakeries use yeast in bread making because it. तो बेकरी में ब्रेड बनाने में ईस्ट का प्रयोग होता है, तो क्यों करते हैं दोस्तों? ये ब्रेड को नरम और स्पंजी बनाती है, तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है panda belongs to the same family as that of. तो पांडा किसके समान कुल का है? तो दोस्तों ये है बियर, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है basic structural fundamental sorry functional unit of living organism is. तो संजीवों की मूल संरचनात्मक कार्यात्मक इकाई जो है दोस्तों वो क्या है? सेल यानी कि कोशिका, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है teeth and bone acquire strength and rigidity from. जो दांत और हड्डियां हैं मजबूती और कठोरता किससे आती है? तो दोस्तों इनमें आती है कैल्शियम से, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, कैल्शियम। नेक्स्ट है which is involve in animal food. तो जंतुओं की खुराक में क्या सम्मिलित होता है? तो इसमें दोस्तों क्या होता है? सेलुलोज, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, सेलुलोज। नेक्स्ट है main function of white blood cells in the body is to. शरीर में श्वेत रक्त कोशिकाओं का मुख्य कार्य क्या है दोस्तों? तो यह है protect our body against disease, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the largest artery in human body is. तो मानव शरीर की सबसे बड़ी धमनी कौन सी है दोस्तों? ये है ऑर्टा यानी कि महाधमनी। तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in human body an important role of excretion is played by. तो मानव शरीर में उत्सर्जन का महत्वपूर्ण कार्य कौन करता है दोस्तों? ये करते हैं दोस्तों हमारी किडनीज। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ब्रिक। नेक्स्ट है, which of the following deficiency cause goitre. तो किसकी कमी से गोइटर होता है? आयोडीन की कमी से। तो ऑप्शन इसका दोस्तों डी सही हो जाएगा, नन ऑफ दीज। नेक्स्ट है, which liquid contain highest rate of vaporisation. कौन से द्रव की बाष्पन दर सबसे अधिक है? तो यह है दोस्तों अल्कोहल की। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, अल्कोहल। नेक्स्ट है, ultraviolet rays can be used in water treatment as. पराबैंगनी किरणों का जल उपचार में किस रूप में प्रयोग हो सकता है? तो ये प्रयोग होता है दोस्तों डिसइनफेक्टेंट के रूप में। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, why does a black board appear black in colour. तो ब्लैक बोर्ड जो है दोस्तों रंग में काला ही क्यों दिखता है? तो क्यों दिखता है दोस्तों? ये सभी कलर को एब्जॉर्ब कर लेता है। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ये सभी रंगों को सोखता है। नेक्स्ट है, what is the filled inside an electric bulb. तो विद्युत बल्ब के अंदर क्या भरा होता है? तो इसमें जो गैस होती है वो होती है आर्गन। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, आर्गन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the boiling point of water depends upon the. तो जल का क्वथनांक किस पर निर्भर है? तो ये निर्भर करता है दोस्तों एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने हंड्रेड के करीब क्वेश्चन जो हैं वो डिस्कस कर लिए हैं। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है, इसलिए पार्ट टू हम इसका जल्द बनाएंगे। तो आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, God bless you all.